अलो डियर श्टुडेंट्स और आल रिस्पेक्टेड वीवर्स मैसल प्रितम सर और नाव वी विल सी सर्कल वन का सेकंड पार्ट ठीक है अज हम क्या देखेंगे सेकंड पार्ट जो सर्कल वन का हमने देखा था फॉर्थ स्टेंडर्ट हिंदी और मराथि मीडियम के लिए तो हैंड शेक करते हुए राइट में पूरा जा करके जब लास्ट में आप मिलोगे तो अपने पार्टनर से आथ हाई-फाई करना था तो यह हमने कंप्लीट कर लिया था अब हमें पार्ट टू में का करना है लिसन लर्न एंड स्पीक आपको सुनना है इसे लर्न कर लेना है औ पाक्चीत करनी है तो यहां पर दिखी डायलोग वन दिया हुआ है तो यहां पर डायलोग वन क्या होगा उसके पहले जो टीचर जी है आपके जो सर जी थे उन्होंने का इंस्ट्रक्शन दिया है उससे अच्छे तरीके से हम लोग सुन और समझ लेते हैं नाव वी विल गया जो की इन बच्चों का है ठिक है इन्होंने एक दूसरे की तरफ फिस किया हुआ है तो इन्हीं सर्कल का यूज करके हम इंगलिस के अब डायलोग देखेंगे इसके पहले हम लोगों ने एक गेम खिला था ना वन टू टैन तक फिर एक मीनी सर्कल बना करके हमने हैंड लास्ट में हाई-फाई किया अब हम क्या करेंगे आपस में बोलना भी सिखेंगे कन्वर्षेशन भी इंग्लिस में जो डायलोग है उसको हम बोलेंगे स्पीक करेंगे फाइव डिफ्रेंट पार्ट्स रेडी अब फाइव अलग अलग पार्ट्स देखो टैन थे टैन में से वाइव क्या हो गए सरकल के अंदर आ गए और फाइव क्या थे सरकल के बाहर थे त तो आपस में बातचीत करने के लिए दोजन चाहिए ना कम से कम तो हमारे पास five dialogues हैं और वो उनको कैसे बोलेंगे हमें देखना है तो यहां पर देखिए किसी student को A नाम दिया गया है और B यह dialogue one है तो यहां पर A और B तो A ने क्या कहा hello तो B ने भी कहा hello A ने अगर का hello तो B क्या बोलेगा hello अब यहां पर A ने पूछा how are you क्या पूछा how are you then the B वो reply कर रहा है answer दे रहा है I am fine मैं ठीक हूँ thank you धन्यवाद how are you तुम कैसे हो ठीक है hello hello का मतलब hello है ना अभी वादन किया उन्होंने फिर उनसे पूछा उन्होंने कि how are you तुम कैसे हो त thank you धन्यवाद भी कहा फिर वही question फिर से किया how are you तुम कैसे हो then A ने भी answer क्या दिया fine thanks क्या कहा fine thanks मैं अच्छा हूँ और धन्यवाद आपको भी तो इस तरीके से जो हमारा dialogue 1 था वो complete हुआ आईए अब हम चलते हैं dialogue 2 पे तो dialogue 2 हमारा यहां पर इस circle में है तो आइए देखत हो जो ए है एने क्या कहा what's your name अभी hi hello हो गया how are you भी पूछ लिया अब क्या पूछ रहे है what's your name तुम्हारा नाम क्या है तो बीने का answer दिया है रवी tell me your name प्लीज अउन्होंने simply अपना नाम बोल दिया जैसे my name is नहीं कहा I am नहीं का simply का रवी यानि मेरा नाम रवी है tell me your name please आप अपका भी नाम बताईए please है ना फिर कृपया आप अपना भी नाम बताईए then जो ए है ने क्या कहा चंद्रशेखर क्या कहा चंद्रशेखर you can call me चंदू मेरा नाम चंद्रशेखर है आप मुझे चंदू भी बुला सकते हो आप मुझे क्या बुला सकते हो चंदू तो जो भी में जो इस्टुडेंट उसने कहा रवी फिर उन्होंने कहा टेल मी यॉर नेम प्लीज एने कृप्ट आप अपना नाम बताइए तो ए ने कहा चंद्रशेखर यू कैन कॉल में चंद्रशेखर है आप मुझे चंद्रशेखर भी बुला सकते हो इस तरह किसे अमने डायलोग 2 देख लिया आए अब हम देखते हैं डायलोग 3 तो डायलोग 3 में जो ए है ठीक है ए ने कहा कहा वे यू लीव तुम कहां रहते हो डियरे स्टुडेंट और जो ऑफिर वीवर्स हैं जो इंगलिस सीखना चाहते हैं तो बेसिकली सीख सकते हैं कि यहां पर हमें स्पीकिंग कैसे करनी होती है जब भी हम लोगों से मिलते हैं तो पहले हाल चाल पूछते हैं फिर नाम पूछते हैं फिर कहां रहते हो तो बी जो है स्टुडेंट उसने एंस जगाइ धिन ए जो है वह पूछ रहे वह इन अमबा जगाई तो अब को पूछ रहे कि अमबा जोगाई में आप कहा रहते हो क्योंकि अमबा जोगाई बड़ी जगह हो सकती है तो वहां पिन कहा नियर नियर मतलब पास में तो योगेश्वरी टेंपल के पास में बेहाइन्द जो त्हसिल ओफिस उसके पीछे बेहाइन्ट का मतलब क्या होता हμαता है पीछे इन गुरुवार पेठ गुरुवार पेठ में ऑन मंडी बाजार रोड जो मंडी बाजार रोड है उस पर तो इस तरी किसे उन्हें अपना पूरा एड्रेस बताया और यहां पर हमारा जो डायलोग 3 है वो कंप्लीट हुआ जहां पर कि ए ने क्या पूछा था वेयर डू यू लिव तो बी ने एंसर बताया था आई लिव इन अंबा जोगाई तो ए ने फिर से देन जो भी है उस ने भी कहा भाई c u have a nice day ए ने कहा बाइ है अल्विदा आपका दिन शुब अच्छा हो फिर बी ने भी कहा बाई है अल्विदा see you, आपको बाद में देखेंगे, बाद में हम मिलेंगे, have a nice day, और आपका भी दिन क्या हो, सूब हो, तो इस तरीके से हमने four dialogues देख लिए dear students, और four dialogues के बाद हमारा second lesson आ जाएगा, यहाँ पर जो भी हमने pair ऐसे बनाए हुए थे, five different pairs, तो वहाँ पे हमने four dialogues देखे, कितने dialogues दे बीने भी का, fine, thanks, फिर dialogue two में क्या हुआ, what's your name, बीने का, रवी, tell me your name, please, then, एने answer दिया, चंदरशेखर, you can call me, चंदू, dialogue three में था, where do you live, तो बीने answer दिया, I live in, अंबा जोगाई, then, एने का, where in, अंबा जोगाई, तो बीने answer दिया, near, योगेश्वरी, temple, behind the tassel office, in बाजार रोड, फिर ये सब बात चीत होने के बार, A ने का, bye bye, have a nice day, यानि, अल्विदा, आपका दिन शुब हो, तो B ने भी कहा, bye, अल्विदा, see you, आपको फिल से मिलेंगे, हम लोग, ठीक है, फिर से हम देखेंगे, एक दूसरे को, have a nice day, तो dear students, इस तरीके से, हमने, इ dear students, ये था, हमारा ये वीडियो का explanation, और practice भी, हम next वीडियो में मिलेंगे, नए lesson को explain करते हुए, और ये वीडियो अच्छा लगा है, तो इसे like करिए, अपने दोस्तों के साथ इसे share भी करिए, और तब तक अपना ध्यान रखिए, और हम मिलेंगे नए वीडियो में, नए explanation कि उपने धियो राताeg राता है ओद दक उलाए बिस नए, और तक ये झायर भी, और हम मिलें चुकु करिए, जब हम करिए, और हम स sitä, रहा है, और ये भी, हम में मिलेंगे जया करिए, तो ऑ다 कर रे चानिंद।-प्रता है, और है, चान्य कुती है, और हम मैं।